एक समय ऐसा था जबकि संपूर्ण धरती जंगल और समुद्र से ढकी हुई थी। मानव की आबादी बढ़ने के साथ ही पेड़ कटने लगे और जंगल का क्षेत्र भी सीमित होने लगा। लेकिन खुशी की बात है कि आज भी धरती के 50 परसेंट से अधिक हिस्से पर जंगल और जंगली पशुओं का राज कायम है। और यदि आप एडवेंचर को पसंद करते हैं और जोखिम उठाने का शौक रखते हैं तो चलिए हम आपको ले चलते हैं दुनिया के 10 सबसे खतरनाक जंगलों में। Number one, taiga forest. यह जंगल दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है, जो एशिया, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका तक एक करोड़ बीस लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, यानी भारत और चीन दोनों का जितना क्षेत्रफल है, उससे कई ज्यादा क्षेत्रफल इस जंगल का है। स्वर्ग की तरह नजर आने वाला यह जंगल अंटार्कटिक महासागर में भी मौजूद है। इसका ज्यादातर हिस्सा उत्तरी ध्रुव से लगा होने के कारण यह बेहद ही ठंडा है। इसके कई हिस्सों में तो बस बर्फबारी ही होती रहती है। इसीलिए यहाँ पशु और पक्षियों की कम ही प्रजातियां पाई जाती हैं और यहाँ चार या पांच प्रकार के पेड़ ही पाए जाते हैं। इस जंगल में रशिया के साइबेरिया का अधिकांश हिस्सा भी शामिल है। Number two, Amazon forest. लगभग सत्तर लाख वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल को जंगलों का राजा और जानवरों का स्वर्ग कहा जाता है। यह दुनिया का सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है। Peru, Brazil, Colombia, Bolivia, Ecuador, Suriname, Guyana, Venezuela आदि देशों में फैला यह जंगल करोड़ों पक्षियों और खूंखार जानवरों का घर है। अमेज़न के जंगलों में अमेज़न नदी भी मौजूद है। कहते हैं कि यहीं पर दुनिया का सबसे बड़ा एनाकोंडा भी रहता है। इस जंगल में बगैर सुरक्षा के घूमना मौत को दावत देने जैसा है, क्योंकि यह जंगल इंसानों के लिए किसी बुरे सपने से कम नहीं है। यदि आप सच में ही एडवेंचर के शौकीन हैं तो इस जंगल की सैर जरूर करें। Number three, Congo forest. यह तो आप जानते ही हैं कि अफ्रीका तो जंगलों का ही महाद्वीप है, लेकिन उसमें कांगो तो बहुत ही भयानक है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि बीस लाख तेईस हजार चार सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल में दस हजार से भी अधिक प्रकार की प्रजातियों के पेड़ पौधे पाए जाते हैं। कांगो जंगल आकार में जितना विशाल है उतना ही डरावना भी है, क्योंकि यहां पर एक हजार से भी ज्यादा प्रकार के पक्षी और पांच सौ से भी ज्यादा प्रकार के स्तनधारी जानवर पाए जाते हैं। खास बात यह है कि कांगो जंगल से होकर बहने वाली नदी में 500 से भी ज्यादा प्रकार की मछलियां पाई जाती हैं, जिसमें पिराना नाम की मछलियां किसी भी इंसान को मिनटों में खत्म कर सकती हैं। Number four, Valdivian forest. South America में लगभग दो लाख अड़तालीस हजार वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल को रेन फॉरेस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि यहां पर पूरे वर्ष लगातार बारिश होती रहती है। बारिश के कारण यह जंगल जहां लाखों कीड़ों मकोड़ों का घर बन गया है, वहीं यहां के जंगल घने हो चले हैं।
लगातार बारिश के कारण पेड़ों पर भी सेवाल जमा हो गई है। इस जंगल में 122 पार्कर के दुर्लभ पौधों की प्रजाति पाई जाती है। यह जंगल मुख्य रूप से चिल्ली और अर्जेंटीना का हिस्सा है। Number five Tongass forest. आपको यह जानकर हैरानी होगी कि यह जंगल अड़सठ हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, यानी श्रीलंका से भी ज्यादा बड़ा क्षेत्र इसने घेर रखा है। नॉर्थ अमेरिका के अलास्का में फैले इस जंगल में असंख्य पशु पक्षी और खतरनाक जानवर रहते हैं। सबसे खास बात तो यह कि यहाँ पर आदिवासियों के लगभग बत्तीस समूह के पचहत्तर हजार से भी ज्यादा लोग निवास करते हैं, जिनसे बचकर रहना जरूरी है। खतरों और रोमांच से भरे इस जंगल को देखने के लिए हर वर्ष एक करोड़ से भी ज्यादा पर्यटक आते हैं। Number six Sundarban forest. Bharat और बांग्लादेश के बीच फैला यह जंगल सुंदरता के साथ ही बेहद ही खौफनाक है, क्योंकि यह दुनिया का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, जहां सफेद टाइगर भी देखने को मिल जाएंगे। आप पर कब और कहां टाइगर या कोबरा हमला कर दें, कह नहीं सकते हैं। दस हजार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैले इस जंगल में टाइगर ही नहीं, कई खूंखार जंगली जानवर और कोबरा सांप पाए जाते हैं। खतरे के साथ ही गंगा और ब्रह्मपुत्र का डेल्टा होने के कारण इसकी खूबसूरती काफी बढ़ जाती है। यही कारण है कि पूरे विश्व में यह जंगल एडवेंचर पर्यटकों के लिए यह एक आदर्श स्थान है। इस जंगल को भी यूनेस्को ने विश्व विरासत घोषित कर रखा है। Number seven tropical forest. वैसे तो चीन में बहुत सारे जंगल है, परंतु ट्रॉपिकल की बात ही कुछ अलग है। लगभग दो जहर चार सौ दो वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल में तीन हजार पांच सौ से भी ज्यादा प्रकार के पेड़ पौधे और जानवर पाए जाते हैं। इसी कारण से बॉटनिकल वैज्ञानिकों के लिए यह जंगल महत्वपूर्ण माना जाता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि दक्षिण एशिया के जैव संतुलन में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का 50 परसेंट से भी ज्यादा योगदान है। यहां घूमना जितना रोमांच भरा है, उतना ही खतरनाक भी है। Number eight Daintree forest. Australia में स्थित यह जंगल जितना खूबसूरत नजर आता है, उससे कहीं ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि यह जंगल दुनिया के सबसे खतरनाक पौधों और वृक्षों का घर है। यह दस हजार से भी अधिक जीव जंतुओं की प्रजातियों के जानवरों का घर है। 1200 वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल में तितलियां, चमगादड़ और हजारों कीड़े रहते हैं। इसे दुनिया का सबसे पुराना जंगल भी माना जाता है। दुनिया भर से लोग इस जंगल को देखने के लिए आते हैं, क्योंकि कि यहां पर डर और रोमांच का एक अनोखा मिश्रण है। Number nine Kinabalu forest. Malaysia द्वीप राष्ट्र में फैले इस जंगल को यूनेस्को ने विरासत स्थलों की सूची में रखा है। लगभग सात वर्ग किलोमीटर में फैले इस भयानक जंगल में पाँच हज़ार से भी ज़्यादा प्रजाति के पेड़ पौधे स्थित हैं। ऊँचे ऊँचे पर्वतों से घिरे इस जंगल में कई तरह के खूंखार और आदमखोर जानवर रहते हैं। डिज्नीलैंड पार्क की तरह खूबसूरत, लेकिन भयानक नज़र आने वाला यह जंगल पर्यटकों से भरा रहता है। दिन के दौरान यह जंगल जितना खूबसूरत लगता है, रात में उतना ही डरावना नज़र आता है। आप यहाँ जाकर रोमांचित हो जाएँगे, लेकिन यदि गाइडलाइन को नहीं माना तो जानवरों का शिकार बन सकते हैं। नंबर दस, क्लाउड फॉरेस्ट। साउथ अमेरिका में स्थित इस जंगल का पूरा नाम है मंडोना बिल्लो। Cloud forest. लगभग एक सौ बानवे वर्ग किलोमीटर में फैला यह संपूर्ण जंगल बादलों से घिरा रहता है और वर्ष भर यहाँ बारिश होती रहती है, जिसके कारण यह जंगल जलीय कीड़ों से भरा है, जो कि बेहद ही खतरनाक है। amazon के जंगलों से यह जंगल कुछ ही दूरी पर है और यहाँ 1600 से ज़्यादा पक्षी मेंढक और दूसरी जाति के जानवर रहते हैं। बादलों के कारण यह स्वर्ग में होने का एहसास देता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर इसी तरह की वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।